इस यूटिए पर मैं आप लोगों को बताऊंगा Google Adsense पिन के लिए आप reapply कैसे कर सकते हैं तो उसके लिए आपको सबसे पहले Chrome browser में desktop site पे Google Adsense पे login हो जाना है तो चल मैं यहाँ पर login हो जाता हूँ login होने के बाद मैं इसे रूटेट कर दूँ ताकि आपको clear अच्छे से दिख सके ओके रूटेट करने के बाद आप यहाँ पर नीचे कुर देख सकते verify your billing address लिखा है और यहाँ पर we posted a pin to you on chain number 2022 it solved the tag 2-4 week मतलब कि यहाँ पर मैंने chain number 2022 को apply कहा था Google Adsense pin के लिए और 2-4 अपते बीच चुके है बट मेरे पास कोई Google Adsense pin नहीं आया है तो मैं इसे reply करना चाहता हूं तो उसके लिए आपको verify पर click करना है तो चल मैं यहाँ पर click करता हूं जैसे अप यहाँ पर click करेंगे तो आ आपका पुराना वाला आपने जो पहले डाला था वह address देखने को मिल जाएगा तो आपको यहाँ पर recent pin पर click करना है जैसे आप यहाँ पर click करेंगे उसके बाद फिर से आपको यहाँ पर address को मैं change कर दिया हूं आप यहाँ पर update address पर click करके आप भी change कर सकते बहुत आसान है तो आप यहाँ पर update address पर click करके change किजे अगर आपको change करना है तो उसके बाद आपको यहाँ पर recent pin पर click करना है जैसा आप यहाँ पर click करेंगे तो आपको फिर से वही page से होगा जो हमें पहले दिखाए दिया था तो अब यहाँ पर देख सकते यहाँ पर send 6 number 2022 लिखा था आप पर पहले mobile number नहीं दिया था इसलिए मेरे पास Google Adsense पिन नहीं पहुच पाए था तो अगर आप भी mobile number नहीं दिया है तो आप यहाँ पर mobile number डाल दिजे तो आपके घर तक आपका Google Adsense पिन पहुच जाएगा तो असा करता हूं आपको छोटा से वीडियो पसंद आए होगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दिजे और चैनल के नहीं तो चैनल को सब्स्राइब करके नोटिप्रेशन आल पिजावड किलिक करें ताकि सबसे पहले आने वाले वीडियो को नोटिप्रेशन जोए आप तक पौस सेके